हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकार किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जमती हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो parts में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि total 3 stages होती हैं इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका Paper आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो Paper आते हैं GS का Paper, CSAT का Paper जो की Objective होता है इसके बाद जो Mains Paper होता है Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं जी हां Optional Subject के Paper होते हैं आपके GS के Paper होते हैं आपके Qualifying Nature वाले Paper होते हैं इसके बाद आता है Interview आईए एस examination का Interview तो पूरे इंडिया में काफी जादा Famous है कितना Tough माना जाता है Personality, Development, Classes इसके लिए बहुत जादा सरूरी है Students के लिए और इसी के साथ इसके Paper में Negative Marking भी होती है तो Please Answers गलत मत कीजिए गलत आंसर डिक मत कीजिए अगर आप Question में बिलकुल Sure है तब ही उस Question को आप चौर्ण कीजिए उस Question को Attempt कीजिए Otherwise Negative Marking से 0.1 Negative Marking से भी आपके Ranking में काफी असर पड़ जाता है लखो रांकिंग में असर पड़ता है तो इस चीज़ का प्लीज ध्यां दीजिए Negative Marking में बिलकुल मत पड़िए दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर के आगई हूँ राजस्थान के एक बहुत ही फेमस शहर की Information करके राजस्थान के जोधपूर के आज हम बात करेंगे जोधपूर का नाम लेते ही हमें रेगिस्तान की यादा जाती है क्योंकि पूरे इंडिया में हमें रेगिस्तान देखने को इसी शहर में मिलता है बहुत शांत शहर है ये और इस शहर में जो लोग UPSC Civil Services की Preparations कर रहे हैं उनके लिए आज हम ये वीडियो लेकर गया है तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखिए क्योंकि ये कुछ मिनट की वीडियो आपको UPSC Civil Services की Preparations के लिए बहुत ही ज्यादा help करेगी तो दोस्तो हम अरड़ी एक वीडियो अप्लोड कर चुके हैं जहां हमने हर इंस्टिट्यूट जो टॉप के इंस्टिट्यूट्स हैं उनके बारे में उसी एक वीडियो में आपको बता रहा है रांकिंग वाइस कौन सी रांक पर कौन सा इंस्टिट्यूट है उनका अड्र विडियो जहां इन डीटियल इन्फोर्मेशन पहुंचू हैं, इन्फोर्मेशन बताई गई हैं, आपको उस इंस्ट्यूट के बाले में वो वीडियो भी हम अप्लोड कर चुके हैं, आप उन वीडियो को भी हमारे चैनल पर विजिप कर सकते हैं, इससे पहले आप ये कौन सी रांक पर कौन सा इंस्ट्यूट है, हम वो वीडियो आपके सामने, हम वो लिंक आपके सामने रिखा सकते हैं, वो लिस्ट, उस लिस्ट में कौन सी रांक पर कौन सा इंस्ट्यूट है, आप ये देख सकते हैं, दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं आदर्ष क्लासेस की आदर्श classes पूरे के पूरे जोदपूर का rank number 8 का सबसे अच्छा coaching institute है यानि 8th rank पर ये आता है UPSC civil services की progressions के लिए तो अब इनके features की बाद करें तो इनके features आपके सामने screen पर मौझूद है जैसा कि हर famous institute का होता है इनका भी study material आपको course के साथ ही provide किया जाएगा और सर्फ इतना ही नहीं इनके study material के अलावा important topics के आपको अलग से notes दिये जाती हैं जहां tips and tricks के basis पर कैसे आप shortcut में जन्दी से जन्दी किसी भी question को solve कर सकते हैं उसकी proper tricks आपको दी जाती हैं उस में step by step आपको notes provide किये जाती हैं यह institute आपको बहुत ही unique way में बढ़ाता है बहुत ही अच्छे way में बढ़ाता है इनके अलावा इनकी जो faculties हैं वो बहुत ही ज्यादा experienced हैं और बहुत ही ज्यादा expert faculties हैं इसके बाद में यह faculties आपके doubt session regular basis कर लेती हैं यानि जब भी आपको कोई भी doubt है किसी भी subject में तो वो timely clear करिया जाता है आपका ताके आप अपने preparation को आगे लेकर के जा सकें तो यह institute आपको हर वे में help करता है आपके exam को qualify करने के लिए इंटर्व्यू के लिए personality development की classes भी यहाँ पर दी जाती है और इनका fee structure भी बाकियों के मगाबले काफी जादा nominal है इनके details आपके सामने screen पर मौजूद हैं आप इन्हें visit कर सकते हैं, contact कर सकते हैं और हमारी page को भी visit कर सकते हैं हमारी page का link नीचे description box में मौजूद है तो thank you so much दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को please please like कीजिए, share कीजिए, हमारे चानल को subscribe कीजिए और bell बटन को प्रेस करना परिकुल मत भूलिए क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये वीडियो लेकर के आती हैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नई लोकेशन की, एक नई वीडियो की, एक नई information के साथ हम मिलेंगे